हेलो बच्चों, देखिए अभी हम लोग क्लास ग्यारह फिजिक्स में कार्य, ऊर्जा और शक्ति चैप्टर से related most very very important MCQ यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर को पढ़ेंगे, जो आपके क्लास ग्यारह फिजिक्स झारखंड बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए वरदान साबित होगी। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को अभी हम लोग शुरू करेंगे। देखिए सवाल नंबर एक से क्वेश्चन नंबर एक, बल एवं विस्थापन का गुणनफल कहलाता है कार्य। ठीक है, बल एवं विस्थापन का गुणनफल कार्य कहलाता है। कार्य यानी कार्य बराबर बल गुना विस्थापन होता है, एफ बराबर डब्ल्यू इंटू एस होता है। तो बल एवं विस्थापन का गुणनफल कार्य होगा, कार्य। एक का सही उत्तर डी, एक का डी। आगे देखिए सवाल नंबर दो, क्वेश्चन नंबर टू को पढ़िए। टू, कार्य कौन सी राशि है? कार्य कौन सी राशि है? अदिश राशि है। कार्य यानी वर्क अदिश राशि है, अदिश मतलब कार्य बल एवं विस्थापन का अदिश गुणनफल होता है। कार्य बल एवं विस्थापन का अदिश गुणनफल है, इसीलिए कार्य एक अदिश राशि है, अदिश। दो का सही उत्तर सी, दो का सी। आगे देखिए सवाल नंबर तीन, सवाल नंबर थ्री को पढ़िए। थ्री, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी। चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, किसी वस्तु में अपनी स्थिति या स्थिर अवस्था के कारण उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है। ठीक है, चलती गाड़ी में बैठे आदमी स्थिर अवस्था में होते हैं, इसीलिए उसमें स्थितिज ऊर्जा संचित होगी। ठीक है, किसी वस्तु में अपनी स्थिति या स्थिर अवस्था के कारण उसमें स्थितिज ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी संचित होती है। तीन का सही उत्तर बी, तीन का बी। आगे देखिए सवाल नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़िए। फोर, चार नंबर, कार्य का एसआई मात्रक है जूल। कार्य का एसआई मात्रक होता है जूल। ठीक है, किलोवाट घंटा यानी यूनिट कार्य या ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक है। ठीक है, कार्य या ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक किलोवाट घंटा होता है, जिसे कहते हैं यूनिट। ठीक है, लेकिन कार्य का एसआई मात्रक जूल होगा, जूल। चार का डी, चार का सही उत्तर डी।
आगे देखिए सवाल नंबर पांच, फाइव को पढ़िए, फाइव। यदि किसी पिंड का विस्थापन शून्य है तो बल द्वारा उस पिंड पर किया गया कार्य होगा। क्या बोला पांच नंबर में? फाइव नंबर क्वेश्चन बोलता है यदि किसी पिंड का विस्थापन शून्य है तो बल द्वारा उस पिंड पर किया गया कार्य होगा। देखिए कार्य बराबर होता है बल गुना विस्थापन। यदि विस्थापन शून्य होगा तो बल गुना जीरो यानी कार्य जीरो हो जाएगा। ठीक है, विस्थापन जीरो होने से बल गुना विस्थापन होता है कार्य, तो जीरो को गुना करेंगे बल से, विस्थापन जीरो है इसीलिए कार्य भी जीरो हो जाएगा। पांच का सही उत्तर ए, फाइव का ए, यानी पिंड पर बल लगने से वस्तु विस्थापित होना चाहिए, तब समझेंगे फिजिक्स का भाषा में कि कार्य हुआ है। ठीक है, बल के साथ विस्थापन होना चाहिए। यदि विस्थापन नहीं है, विस्थापन नहीं हो रहा है, शून्य है, तो कार्य भी शून्य होगा। पांच का ए। आगे देखिए सवाल नंबर छह, जूल मात्रक है। जूल मात्रक किसका है? कार्य और ऊर्जा का। कार्य और ऊर्जा का यानी वर्क एंड एनर्जी का मात्रक है जूल। ठीक है, कार्य और ऊर्जा दोनों का मात्रक न्यूटन मीटर होता है, न्यूटन मीटर होता है, जिसे जूल कहते हैं, जूल। कार्य और ऊर्जा का मात्रक जूल होगा। छह का सही उत्तर सी, छह का सी। आगे देखिए सवाल नंबर सेवन, सात नंबर को पढ़िए। एच ऊंचाई पर स्थित एम द्रव्यमान वाली वस्तु की स्थितिज ऊर्जा है एम जी एच। ठीक है, एम जी एच याद रखिएगा। एच ऊंचाई पर स्थित स्मॉल एम द्रव्यमान वाली वस्तु यानी पिंड की स्थितिज ऊर्जा होगी एम जी एच। सेवन का सही उत्तर ए होगा, सेवन का ए, एम जी एच। आगे देखिए सवाल नंबर एट, आठ नंबर को पढ़िए, आठ नंबर। गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी का व्यंजक है। गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी का सूत्र होता है half M V square, half M V square. आठ का सही उत्तर बी, एट का B, half M V square. आगे देखिए सवाल नंबर नाइन, नौ नंबर पढ़िए। कार्य करने की क्षमता को कहते हैं ऊर्जा। कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, ऊर्जा यानी एनर्जी। ठीक है, कोई वस्तु कोई मशीन कितना काम कर पाएगा उसको बोलेंगे एनर्जी, ऊर्जा। ठीक है, कार्य करने की क्षमता को एनर्जी कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं। नाइन का ए, नौ का सही उत्तर ए।
आगे देखिए सवाल नंबर दस, किसी वस्तु पर पांच न्यूटन का बल लग रहा है, किसी वस्तु पर पांच न्यूटन का बल लग रहा है, बल की दिशा में वस्तु दो मीटर विस्थापित होती है, किया गया कार्य होगा, किया गया कार्य कितना होगा। देखिए कार्य बराबर होता है बल गुना विस्थापन। क्वेश्चन में बल है पाँच न्यूटन और विस्थापन है दो मीटर, यानी पाँच गुना दो दस जूल कार्य किया जाएगा, दस जूल, ठीक है। बल गुना विस्थापन कार्य होता है। क्वेश्चन में पाँच न्यूटन बल और दो मीटर विस्थापन, तो पाँच गुना दो दस जूल कार्य होगा। किया गया कार्य दस जूल होगा, दस जूल। दस का सही उत्तर सी, दस का सी। आगे देखिए सवाल नंबर ग्यारह, सवाल नंबर इलेवन ग्यारह को पढ़िए। बहती हवा या बहता हुआ पानी में कौन सी ऊर्जा होती है? बहती हवा या बहता हुआ पानी में कौन सी एनर्जी होती है? गतिज ऊर्जा, ठीक है। जो वस्तु गति करेगा उसमें होगा गतिज ऊर्जा, और जो वस्तु स्थिर रहेगा उसमें होगा स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। स्थिर वस्तु में, स्थिर अवस्था में स्थितिज ऊर्जा होती है, और गतिशील वस्तु में गति अवस्था में गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है। याद रखिएगा, बहती हवा या बहता हुआ पानी में गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी होती है, यानी किसी वस्तु में अपनी गति के कारण उसमें गतिज ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा। ग्यारह का बी, इलेवन का बी होगा। आगे देखिए सवाल नंबर बारह, बारह को पढ़िए। बारह, कार्य करने की दर को कहते हैं शक्ति। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, यानी कोई वस्तु या मशीन में कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, ठीक है। कोई वस्तु या मशीन का कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं, पावर, शक्ति यानी पावर। पावर इक्वल टू होता है डब्ल्यू बाई टी, ठीक है। कार्य करने की दर को शक्ति कहेंगे, power equal to W by T. बारह का सही उत्तर बी होगा, बारह का बी। आगे देखिए सवाल नंबर तेरह, धनुष की तानित डोरी में कौन सी ऊर्जा संचित होती है? जब हम लोग धनुष में तीर को चलाते हैं तो पहले तीर को डोरी की सहायता से तानते हैं, यानी टानते हैं, ठीक है। तो डोरी में कौन सी ऊर्जा संचित होती है? स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। धनुष की तानित डोरी में स्थितिज ऊर्जा होती है, और जब धनुष से तीर को छोड़ देते हैं तो तीर में गतिज ऊर्जा होगी, यानी कोई वस्तु जिस अवस्था में रहेगा उसमें उसी तरह का ऊर्जा होगा। यदि वस्तु स्थिर है तो होगा स्थितिज ऊर्जा, यदि वस्तु गतिशील है तो होगा गतिज ऊर्जा। जब धनुष के द्वारा तीर को चलाते हैं तो पहले तीर को रस्सी की सतह से खींचते हैं तो उसमें होता है स्थितिज ऊर्जा, लेकिन जब तीर को छोड़ देते हैं तो उसमें होता है गतिज ऊर्जा। ठीक, यानी सवाल नंबर तेरह का सही उत्तर होगा ए। सवाल नंबर तेरह का सही उत्तर ए होगा, ए। ये सवाल नंबर चौदह, फोर्टीन, चौदह नंबर फोर्टीन को पढ़िए। कमानीदार घड़ी या चाबी भरी घड़ी में संचित ऊर्जा होती है स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, कमानीदार घड़ी यानी चाबी भरी घड़ी में संचित ऊर्जा होती है स्थितिज ऊर्जा। फोर्टीन का ए होगा, चौदह का ए। आगे देखिए अंतिम प्रश्न पंद्रह, अंतिम क्वेश्चन फिफ्टीन पंद्रह को पढ़िए। छत पर दौड़ते हुए बालक में होती है गतिज ऊर्जा। छत पर दौड़ते हुए बालक में होती है गतिज ऊर्जा। ठीक है, क्या होगा? गतिज ऊर्जा। फिफ्टीन का ए, पंद्रह का सही उत्तर ए होगा, ए।